trlss classes में आप लोग का स्वागत है और इस वीडियो लेक्चर में क्लास इलेवेंथ मैथ्स को कंटिन्यू करने वाले हैं। तो इसमें बता दें कि एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन के क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को सॉल्व करेंगे, जो कि चैप्टर का नाम है STRAIGHT LINE. तो ऑलरेडी काफ़ी वीडियो लेक्चर्स जो है वो एलेवेंथ के ऊपर बन चुका है मैथ्स के ऊपर, तो उसको आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं trlss classes चैनल में। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग इस क्वेश्चन से कि एक लाइन है passes through x one y one and h and k. एक लाइन है जो दो पॉइंट से पास करता है, एक तो एक्स वन वाई वन है, दूसरा हमारा एच और के है। और दिया हुआ है कि if the slope of the line is m, उस लाइन का जो स्लोप है अगर एम है तो हम लोग प्रूव करना है so that k minus y one equal to m into h minus x one. तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो हम लोग को पता है कि अगर एक लाइन का एक लाइन में दो पॉइंट्स दिए हुए हो तो उसका जो स्लोप होगा, slope of the line A B, वो डिफरेंस इन वाई कोऑर्डिनेट मतलब k minus y one divided by difference in x coordinate h minus x one. तो हम लोग देख सकते हैं एम जो हो गया, हम लोग लाइन जो स्लोप है उसको एम से डिनोट किया गया है तो एम मान लिए। और सिंपली जब हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे, के माइनस वाई वन इधर आ गया, एम जो है एच माइनस एक्स वन से मल्टीप्लाई कर देती है, सिंप्लीफाई करके ये जो रिलेशनशिप लाना था वो हमारा प्रूफ हो गया। अब देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन का, इसमें दिया हुआ है three points H zero A B and zero K lie on a line so that a by h plus b by k equal to one. हम लोग को दिया हुआ है कि ये तीनों पॉइंट जो है एक ही लाइन में है और प्रूव करना है a by h plus b by k equal to one. तो सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ कर लिए, STRAIGHT LINE, और तीनों पॉइंट्स हम लोग ए बी सी लिख दिए। पहला पॉइंट एच जीरो है, दूसरा ए बी है, तीसरा जीरो के है। तो कैसे ये अब इस इसके मदद से हम लोग को ये रिलेशनशिप लाना है। तो हम लोग को पता है कि अगर एक ही लाइन है तो स्लोप जो ए बी का होगा वो बी सी का भी स्लोप एक ही होगा। तो उसके बेसिस पर स्लोप ऑफ ए बी जो है b minus zero difference in y coordinate divided by difference in x coordinate a minus h हो गया। और बी सी का जो स्लोप हो गया हमारा difference in y coordinate k minus b divided by zero minus a हो गया। तो इस तरीके से b by a minus h k minus b by minus a हो गया। और जब इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो minus a b equal to k minus b into a minus h हो जाएगा। और जब ये दोनों को सिंप्लीफाई करेंगे तो के माइनस के h minus a b plus b h होगा और ये a b a b cancel हो जाएगा। तो के प्लस बी एच बराबर के एच हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, dividing both sides from k h, k h से दोनों side L H S R H S में डिवाइड कर देंगे तो हम लोग को यहाँ आ जाएगा ए बाय एच और b by k equal to one. तो ये हमारा प्रूफ हो गया। तो और भी वीडियो लेक्चर्स आप लोग के लिए अपलोड करेंगे जिससे आप लोग को मैथ्स लर्निंग में हेल्प मिल सके। Thank you.